हेलो एवरीवन, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, अभी का बहुत बड़ा न्यूज़ लेकर आ गए हैं। जी हाँ, LRC से संबंधित है। जी हाँ, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग से संबंधित है। और यह जो न्यूज़ है, स्पेशल सर्वे अमीन एएसओ एसएसके एसएससी इससे संबंधित है। जी हाँ, बहुत बड़ा न्यूज़ आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। यह लेटेस्ट न्यूज़ है, ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से जो न्यूज़ है, जो ताबड़तोड़ न्यूज़ है, जो ब्रेकिंग न्यूज़ है, आप सभी को देने वाले हैं। जी हाँ, देखिए, इसमें हम लोग बात करने वाले हैं बेटिंग से भी, बेटिंग के रिगार्डिंग भी अपडेट देने वाले हैं। जी हाँ, किस वजह से Waiting list आने में देरी हो रहा है और विभाग के अंदर क्या चल रहा है, इस पोस्ट को लेकर जो खाली सीटें हैं वो सारी जानकारी आप सभी को देने वाले हैं। देखिए, अंदर में बहुत कुछ खेल चल रहा है और एक खेल क्या हो रहा है इस वीडियो में आप सभी को हम बताएंगे। आप लोग भी अपना आँख खोल लीजिए, अन्यथा एक भी सीट बचने वाला नहीं है। जी हाँ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ऑफिशियली जो नोटिस आया है देखते हैं उसमें क्या विषय है और किन विषयों पे वह जो है नोटिस जारी किया गया है और आप लोग को क्या करना चाहिए। हाँ, बेटिंग वाले ध्यान दे लीजिएगा, इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। देखिए, ये जो नोटिस देख रहे हैं राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान पटना से निकल कर आ रहा है। जी हाँ, और आपको डेट बताते चले, सबसे पहले डेट आपको बता दें कि देखिए ये लेटेस्ट अपडेट है पटना दिनांक 5 नवंबर 2024 का, यानी कि आज के अपडेट का है। देखिए, यह जो है प्रेषक में जो विभाग की डायरेक्टर है उनका जो है कि नाम लिखा गया है और किनको सेवा में, किनको किन के लिए लिखे हैं, ये सारी जानकारी इसमें लिखा गया है। अब हम हम लोग देख लेते हैं कि विषय में क्या कुछ लिखा गया है, किस किस विषय में यह जो है नोटिस जारी किया गया है। देखिए, राजस्व प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर पटना में नवनियोजित विशेष सर्वेक्षण कर्मियों के प्रशिक्षण के संबंध में आप लोग चौंक गए होंगे इस शब्द को सुनकर कि नवनियोजित विशेष सर्वेक्षण कर्मियों के प्रशिक्षण के संबंध में। भाई, प्रशिक्षण सभी का तो कंप्लीट हो चुका है, फिर ये विभाग नोटिस क्यों निकाली है? और ये जो नोटिस है यह आज के डेट का ही है, यानी कि अभी भी बहुत लोगों का जो है ट्रेनिंग बाकी है या फिर कुछ और मामला है। हम सारे मामले पे बात करेंगे, सारे बिंदुओं पे बात करेंगे, आपके दिमाग में क्या चल रहा है और आ, क्या विभाग के अंदर में चल रहा हो सकता है, ये सब कुछ बात करने वाले। वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए, भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय का पत्रांक इतना, दिनांक इतना, उपयुक्त प्रासंगिक पत्र के द्वारा नवनियोजित विशेष सर्वेक्षण एएसओ को राजस्व प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर पटना में बैचवार प्रशिक्षण दिया जाना निर्धारित है। उक्त के आलोक में आपके जिले में पदस्थापित नवनियोजित विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो एवं विशेष सर्वेक्षण अमीन को आवासीय प्रशिक्षण निम्नांकित रूप से बैचवार एवं जिलावार राजस्व प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर पटना में निर्धारित किया गया है। यानी कि अभी जितने भी लोग या तो बच गए हैं या नया इन लोग को ज्वाइन करवाया गया है, इन लोग को जो है पटना में ही, जो शास्त्री नगर पटना में जो प्रशिक्षण संस्थान है उसमें इन लोग को ट्रेनिंग दिया जाना है। अब हम लोग देख लेते हैं कि कितने लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा विभिन्न पदों में और कब से कब होने वाला है। तो देख लीजिए, इसमें बैच की बात कर ले तो ये छठा बैच है, यानी इसके पहले पाँच बैच का ट्रेनिंग क्लियर करवा दिया गया है। ये जो अवधि है यह 25 नवंबर से 30 नवंबर, यानी कि आप लोग जान जाइए कि जो जुलाई से प्रशिक्षण शुरू हुआ वो अब तक चल रहा है, यानी कि जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी पाँचवें महीने में भी अभी तक ट्रेनिंग समाप्त नहीं हुई है। यह कुछ और मामला प्रतीत हो रहा है। ठीक है, देखिए एसओ का जो पद है छः है, कानूनगो का छियालीस पद है और छः पद अमीन का है। यानी इन लोगों का ट्रेनिंग जो है पटना स्थित जो प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर में है उनमें होने जा रहा है। डेट की बात कर ले तो 25 नवंबर से शुरू होगा, 30 नवंबर तक चलने वाला है। अतः अनुरोध है कि संलग्न सूची के अनुसार अपने अपने जिला के विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी कानूनगो विशेष सर्वेक्षण अमीन प्रशिक्षण प्रारंभ होने की तिथि को प्रातः 9 बजे तक राजस्व प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर पटना में उपस्थित होने हेतु निर्देशित करने की कृपया की जाए। ठीक है, तो ये देख लीजिए, यह मैडम जो है विभाग के डायरेक्टर हैं, उनका यहाँ पे सिग्नेचर भी है और डेट भी आज का डेट लिखा गया है। अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर बताइए कि अभी जो है जो आ, आ, पहले लिस्ट से ज्वाइनिंग प्रक्रिया चल रही थी उन लोगों का ही अभी प्रशिक्षण चल रहा है। तो सेकेंड लिस्ट जो आना है, Waiting list जो देना है, वह इसलिए भी अटका हुआ है। ठीक है, या एक और मामला प्रतीत हो रहा है कि इसके लिए कोई नोटिस नहीं निकाला गया है निकाला गया है। तो ये कौन लोग हैं जिनका जो है प्रशिक्षण हो रहा है अभी, ठीक है, क्योंकि जो चौथी चौथी बार पहले लिस्ट वालों को नियुक्ति के लिए जो जो नोटिस निकाला गया था वह लगभग नहीं तो नहीं तो सितंबर माह में ही निकाला गया था। उसके बाद भी दो महीना हो गया और दो महीना के दौरान इन लोग का ट्रेनिंग नहीं हुआ है क्या? ठीक है, तो कुछ ऐसा भी है क्या कि विभाग अंदर अंदर खेल कर रही है, बिना नोटिस निकाले इन लोग का ज्वाइनिंग करवा रही है। जो खाली सीट है उन लोग का क्या मकसद है, Waiting list नहीं देने का मकसद है, क्या है नहीं है। तो बहुत सारा मुद्दा बन बन रहा है इस चीज़ को देखकर। और फिलहाल हम कहें कि Waiting list इसलिए भी नहीं दिया जा रहा है कि अभी भी जो नवनियुक्त जो हुए हैं विशेष सर्वेक्षण कर्मचारी, उन लोगों को ट्रेनिंग देना बाकी है। तो एक ये मुद्दा हो सकता है। दूसरा मुद्दा ये हो सकता है कि खेल चल रहा है। ठीक है, तो जितने भी वेटिंग में हैं सभी लोग सतर्क हो जाइए, आँख खोल लीजिए, ठीक है, रोड पे उतर जाइए और कफन बांध लीजिए माथे में, तभी आप लोग को जो है कि आपका हक मिलने वाला है, अन्यथा नहीं मिलने वाला है। ये गड़बड़ घोटाला भी हो सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझिए अच्छे से, ठीक है, नहीं तो आपके हाथ से, आपके मुंह से निवाला छीन लिया जाएगा, खींच लिया जाएगा, आपका हक कोई और मारकर चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। देखिए, इसके रिगार्डिंग पहले कोई नोटिस नहीं निकाला गया था, ये कौन लोग हैं, कब इन लोग का नियुक्ति हुआ है, ठीक है, ये भी इसमें अस्पष्ट करना किया जाना चाहिए कि ये लोग कब ज्वाइन किए हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है। यह अपडेट ही नहीं समझिए, Waiting list वालों के लिए यह समझिए कि आ, आ, नींद उड़ाने जैसा यह जो है नोटिस है, ठीक है। तो आप लोग इस, इसकी, इस नोटिस की गंभीरता को समझिए और आ, इस नोटिस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने लोगों में शेयर कीजिए। सभी वेटिंग भाइयों देखिए इसको और फिर कफन बांधिए माथे में और रोड पर निकल पड़िए आपको अपने हक के लिए, ठीक है। यही कहेंगे कि देखिए अभी भी प्रशिक्षण हो रहा है विभाग में और ये कब तक होगा आ, ये भी कुछ कहना मुमकिन नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।